Hello everyone, I hope आप सभी बेहतर होंगे। मैं Anjali Giri आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल एजी क्लासेस में। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे kvs के नोटिस के बारे में। आज kvs के द्वारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस जारी किया गया है जो आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिन्होंने BED और deled दोनों किया था और केवीएस पीआरटी का फॉर्म BED के बेसिस पे भरा था। तो आप सभी को पता है कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में BED को prt के लिए एलिजिबल नहीं बताया गया था। तो आज kvs के द्वारा इसी को क्लियर करते हुए एक नोटिस जारी किया गया है और कंफर्म किया गया है कि BED वाले prt के लिए एलिजिबल नहीं होंगे तथा BED के आधार पर जिन्होंने केवीएस पीआरटी का फॉर्म फिल किया था उनका result नहीं आएगा। तथा साथ ही साथ एक पॉजिटिव न्यूज़ भी है उन स्टूडेंट के लिए जिन्होंने BED और deled दोनों किया था तथा केवीएस पीआरटी का फॉर्म BED के बेसिस पर फिल कर दिया था। तो हाँ, ऐसे स्टूडेंट को correction का मौका दिया जाएगा। तो correction का डेट पहले हम लोग जानते हैं कि किस डेट से correction होगा। correction डेट है 13 सितंबर से 17 सितंबर के बीच correction किया जाएगा और ये 13 सितंबर को सुबह 9 बजे से स्टार्ट हो जाएगा। तो अगर आपने 13 से 17 सितंबर के बीच correction नहीं किया तो आपका result नहीं आएगा, क्योंकि आपको BED वालों के साथ कंसीडर किया जाएगा। तो ध्यान से 13 से 17 के बीच में वे सभी स्टूडेंट अपना correction करा ले जिन्होंने BED और deled दोनों किया है तथा BED के बेसिस पर prt का फॉर्म फिल किया था। इसके साथ ही साथ kvs ने एक कंडीशन दिया है कि आपकी deled की जो डिग्री है वो 26/12/2022 से पहले की होनी चाहिए। deled का जो सर्टिफिकेट है वो 26/12/2022 से पहले का ही होना चाहिए। ये नोटिस कुछ स्टूडेंट के लिए तो पॉजिटिव नहीं है, बट बहुत सारे स्टूडेंट के लिए पॉजिटिव भी है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिन्होंने BED और deled दोनों किया था तथा इंतज़ार कर रहे थे कि उन्हें correction का मौका दिया जाए। तो हाँ, उन्हें मौका मिला है और वो 13 से 17 के बीच में correction अवश्य करा ले। तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट नोटिस था केवीएस पीआरटी वालों बच्चों के लिए। तो चलिए इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.